Indonesia एक मुस्लिम कंट्री है, 85% से ज़्यादा उनकी आबादी मुस्लिम है, 2% से कम हिंदू हैं वहाँ पे, लेकिन उन्होंने भी अपने नोट के ऊपर गणेश जी की तस्वीर छापी हुई है।
एक आपने वीडियो देखा होगा जिसमें दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी ये दावा कर रहे हैं Indonesia की करेंसी पे गणेश जी की तस्वीर है। इसमें कितनी सच्चाई है, क्या सच में कुछ ऐसा है, तो आइए जानते हैं। अगर हम बात करें Indonesia की, Indonesia एक मुस्लिम राष्ट्र नहीं है। हाँ, अगर बात की जाए तो ये मुस्लिम बहुसंख्यक देश है, जैसा कि हिंदुस्तान में हिंदू बहुसंख्यक हैं लेकिन हिंदू राष्ट्र नहीं है। इसी तरीके से Indonesia में भी है। और अगर Indonesia की जो करेंसी है, जितनी भी करेंसी है आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इन सारी करेंसीज पे कहीं पे भी गणेश जी की तस्वीर नहीं लगी है। और जो दावा किया गया है उसके बाद ये कहा गया है कि 2% हिंदू हैं कहां पे Indonesia में, और वहां पे करेंसी पे गणेश जी की तस्वीर है, तो India में भी नोटों पे छपनी चाहिए माता Lakshmi और श्री गणेश जी की तस्वीर। अब यहीं पे अगर Indonesia की बात की जाए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि Indonesia में बहुल मुस्लिम रहते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर आबादी की बात की जाए तो आबादी में यहाँ पे 87% मुस्लिम है और उसके अलावा जो अदर धर्म के लोग हैं, कैथोलिक जो है 2.9% है, हिंदू है 1.7%, बौद्ध हैं 0.7% एंड Protestantin हैं जो कि 6.9% है। और यहीं पर अगर करेंसी की बात की जाए तो करेंसी में ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, ये जरूर है कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में छपी थी गणेश जी की तस्वीर। हुआ क्या था कि गणेश जी को कला और बौद्धिक का ईश्वर माना जाता है और उन्नीस सौ अट्ठानवे में छपे बीस हजार जो मूल करके Indonesia रुपया था उस पर स्वतंत्रता सेनानी की हजर देवांतारा और गणेश जी की तस्वीर छापी गई थी। Currency note के पिछले हिस्से पर कक्षा में बैठे छात्रों को दिखाया गया था। इस एक वर्ष के अलावा कभी Indonesia में गणेश जी की तस्वीर नहीं छपी है। तो जी हां, ये रहा तथ्य, ये रही चीजें। अगर आपको नहीं पता था तो ये रहा फैक्ट चेक, और ऐसा हुआ था या नहीं हुआ था उसके बारे में आपने जान लिया। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, इसको लाइक जरूर करें।